हेलो एकाउंट्स में नया चैप्टर शुरू करेंगे सिंपल सा चैप्टर है छोटा सा चैप्टर है चैप्टर का नाम है Redemption of Preference Shares अच्छा वैसे अगर आपको याद हो तो Redemption of Preference Shares के Theoretical Aspect आपसे Section 55 of Companies Act में मैंने डिसकस किया था ठोड़ी ठोड़ी जो important बाते हैं हमारी वो मैं दुबारा से एक बार डिसकस करूँगा आपसे जो हमारे लिए accounting को इंटर्वी से relevant है क्या क्या जरते को याद करो मैंने का था है Preference Shares हमारे दो तरह क्यों सकते हैं एक है Redeemable Preference Shares और दूसरे है Irredeemable Preference Shares पहली बात Issue of Irredeemable Preference Shares is prohibited मतलब a company cannot issue a redeemable Preference Shares company सिर्फ कौन से Preference Shares issue कर सकती है redeemable जिनका maximum period maximum period 20 साल हो सकता है याद करो अगर आपको याद आए दोड़ा सा इस रूल का एक exception भी था इस रूल का एक exception भी था अगर infrastructure project के लिए आप Preference Shares इशू करते हो तो period आप 20 साल से जादा रख सकते हो दूसरी एक बात और अगर आपको यादो जब तक Preference Shares fully paid नहीं है आप उनको redeem नहीं कर सकते मतलब अगर balance sheet में partly paid Preference Shares stand कर रहे हैं तो आपको final call बुलवा के पहले उन्हें करना पड़ेगा fully paid उसी के बाद आप Preference Shares को क्या कर सकते हो आप redeem कर सकते हो ठीक है यह दो important बात है अच्छा तीसरी very important sources of redemption यह जिरा सुना में जान से sources of redemption अच्छाबन मुझे एक बाद बताओ redemption का मतलब क्या हुआ redemption का मतलब हुआ आप preference shareholders को repay कर रहे हो मतलब आप उनको पैसा पे कर रहे हो अब एक बाद सोचो preference shareholders को देने के लिए company के पास पैसा कहां से आएगा अच्छा दो बाते हो सकती है हो सकता है company के पास कुछ profits पड़े वे हो तो company उन profits को redemption के लिए क्या कर सकती है utilize मतलब पहला redemption हो सकता है out of profits redemption हो सकता है out of profits या मैं कहूं redemption हो सकता है out of free reserves इसमें मैं खेर अभी बाद में भी आऊँगा ठीक है अच्छा इंपास अगर company के पास sufficient profits available नहीं है तो बताओ company क्या कर सकती है company fresh issue कर दे किसका shares का company fresh issue कर दे किसका shares का मैंने word shares लिखा है क्या मतलब हुआ equity भी आ जाएंगे और preference shares भी आ जाएंगे एक बात और बता दू मैंने word fresh issue of securities नहीं लिखा है fresh issue of shares लिखा है इसका मतलब यह हुआ debentures आप issue नहीं कर सकते equity share issue कर सकते हो preference shares issue कर सकते हो debentures आप issue नहीं कर सकते तो याद रखना preference shareholders को देने के लिए company के पास पैसा कहां से आएगा दो तरीके हैं या तो company अपने पास पड़ेवे profits को क्या कर ले utilize अगर profits sufficient नहीं है तो पब्लिक को क्या issue कर दे fresh issue of shares be it equity be it preference debentures issue नहीं कर सकती फिर फिर fourth अब आपको अगर याद हो तो मैंने section 55 में कराया था कि जब company redemption करती है न तो company को mandatory है उसे कुछ पैसा capital redemption reserve में transfer करना पड़ता है जादे कुछ कितना पैसा आपको capital redemption reserve में transfer करना पड़ता है equivalent to nominal value of preference shares redeemed out of profits मैं आपको थोड़ा से example देके बताता हूँ जला मेरी बात सुनना अभी सिर्फ सुननी है मेरी बात है अच्छा imagine करो हम एक लाक रुपे के preference shares redeem कर रहे है मतलब preference shareholders को देने के लिए हमें एक लाक रुपे चाहिए अच्छा एक लाक में से सतर हजार रुपे के profits मेरे पास already बड़े हैं तो सतर हजार रुपे के तो मैंने profits utilize कर लिये बच गए तीस हजार तीस हजार के मैंने fresh issue कर दिये shares का अब मुझे बताओ एक लाक के redemption में से कितने रुपे का redemption out of profits हुआ सतर हजार का तो आपको सतर हजार रुपे बताओ कहां पर transfer करने पड़ेंगे capital redemption reserve और ये आपका compulsory है कोई option नहीं दे रही है company's act compulsory है अच्छा फिर मैंने company's act से पूछा कि ये बताओ इस capital redemption reserve को हम utilize किन कामों के लिए कर सकते हैं government ने क्या का company's act ने क्या का capital redemption reserve सिर्फ और सिर्फ एक काम के लिए utilize होगा और वो क्या है अगर आप equity shareholders को bonus shares देते हो ना तो bonus shares आप दे सकते हो out of capital redemption reserve ये पांच बाते होगी सब discuss कर चुके अच्छा अब आओ एक दो बाते होगी सुन अब ये भी करा हुआ है मुझे बताओ redemption of preference shares at premium suppose सुनों suppose एक लाक nominal value के preference shares आप 10% के premium पे redeem कर रहे हो मतलब 10,000 रुपे के premium पे redeem कर रहे हो इसका मतलब आप preference share holders को कितना दे रहे हो एक लाक दस हजार आप सुनों अगली बात ही आती है company के पास ये 10,000 रुपे देने के लिए कहां से आएंगे तो इसके लिए अगर याद हो तो मैंने एक section 52 आपको बताया था जिसमें हमने securities premium का utilization पड़ा था और मैंने का था दो companies होती हैं एक वो companies which are specified under section 133 और दूसरी होती है other companies अच्छा अगर section 133 में जो company specified है उनकी बात करी जाए तो security premium का पैसा तीन कामों के लिए utilize हो सकता था section 133 के case में bonus के लिए हो सकता है buyback के लिए हो सकता है expenses commission discount on issue of shares and debentures को write-off करने के लिए हो सकता है सिर्फ तीन कामों के लिए जबकि other companies के case में ये तीनों तो हैं है दू ये तीनों तो हैं है दो और हैं कौन कौन से दो और premium on redemption के लिए आप utilize कर सकते हो और preliminary expenses को write-off करने के लिए आप utilize कर सकते हो अब मुझे एक बाब बताओ सुनों अगर आपकी company is a section 133 company तो तो आप security premium को तो तो आप security premium को security premium को premium on redemption के लिए utilize नहीं कर सकते अगर section 133 company है और अगर आपकी other company है तो आप security premium को premium on redemption के लिए utilize कर सकते तो अब problem आती है question में क्या सर गिवन होगा कि section 133 है या नहीं बचे generally given नहीं होता है तो note में आपको एक लिखवा देता हूँ आपको क्या करना है और आपका जो study material है वो क्या करना है आपको in absence of any information it is assumed that company is a company governed by section 133 and therefore security premium cannot be utilized cannot be utilized for writing of premium on redemption तो अगर question में given नहीं है तो आप मानके चलोगे कि section 133 company है और क्योंकि section 133 company है therefore security premium cannot be utilized for writing of premium on production तो यह हमारी ना कुछ basic conditions है अगली class में मैं आपको कुछ general entries लिक्वाँगा और questions करेंगे ठीक है ठाक्यू जहाली झाली